साथियों, अंग्रेज कंपनी का डायरेक्टर अब वॉरेन हेस्टिंग्स पर बार बार जोर दे रहे थे कि जिस तरह हो सके अधिक से अधिक धन भारत से वसूल करके इंग्लिस्तान भेजा जाए। वॉरेन हेस्टिंग्स ने भी लॉर्ड मैकाले के शब्दों में, चाहे ईमानदारी से हो और चाहे बेईमानी से, जिस तरह हो सके धन बटोरने का निश्चय कर लिया था। देश की स्थिति का उसे पूरा ज्ञान था और सूझ की भी उसमें कमी नहीं थी। सबसे पहले वॉरेन हेस्टिंग्स की नज़र रुहेलखंड की ओर गई थी। अवध की उत्तर पश्चिम सरहद पर रुहेल पठानों का राज था। इतिहास लेखक मिल ने लिखा है कि एशिया भर में जिन देशों का शासन सबसे अच्छा था, उनमें एक रुहेलखंड का इलाका था। वहाँ की प्रजा सुरक्षित थी, उनके उद्योग धंधों को राज की ओर से सहायता दी जाती थी और देश में खुशहाली बराबर बढ़ती जाती थी। इन उपायों से और अपने पड़ोसियों का इलाका फतह करने के स्थान पर कोशिश करके सबके साथ मेलजोल बनाए रखकर उन लोगों ने अपनी स्वाधीनता को कायम रखा था। अवध के नवाब के साथ रुहेलों की संधि हो चुकी थी, जिसका ये लोग सदा ईमानदारी के साथ पालन करते थे। अंग्रेज़ों के साथ रुहेलों का कोई किसी तरह का झगड़ा नहीं था और न झगड़े का कोई छोटे से छोटा बहाना ही अंग्रेज़ों को मिल सकता था। फिर भी वॉरेन हेस्टिंग्स ने सन 1773 ईस्वी में रुहेलों के विरुद्ध नवाब शुजाउद्दौला के साथ एक गुप्त संधि कर डाली थी। इस संधि में यह तय हो गया था कि कोई मुनासिब बहाना मिलते ही कंपनी और नवाब की सेनाएं मिलकर रुहेलखंड पर चढ़ाई करेंगी। रुहेला जाति को निर्मूल कर उनका राज शुजाउद्दौला के हवाले कर दिया जाएगा और इस उपकार के बदले में शुजाउद्दौला 40 लाख रुपए नगद और युद्ध का सारा खर्च कंपनी को अदा करेगा। मिल के इतिहास से मालूम होता है कि शुजाउद्दौला ने अपनी इच्छा के विरुद्ध विवश होकर इस संधि को स्वीकार किया था। इतिहास लेखक टॉरेंस ने लिखा है कि 17 अप्रैल सन 1774 को इस जबरदस्त अन्याय में एक दूसरे को मदद देने वाली दोनों सेनाओं ने रुहेलखंड में प्रवेश किया था। रुहेले वीर थे, किंतु उनकी तादाद बहुत कम थी। उन्होंने पहले दया की प्रार्थना की, किंतु व्यर्थ। मजबूर होकर उन्होंने वीरता के साथ मुकाबला किया, किंतु क्या हो सकता था। अंत में 23 अप्रैल सन 1774 को रामपुर की मशहूर लड़ाई में उनकी किस्मत का फैसला हो गया था। उनका नेता नवाब फैजुल्ला खां पहाड़ों की ओर भाग गया था। एक एक आदमी जो रोहेला कहलाता था, या तो अपना देश छोड़कर भाग गया या चुन चुन कर मार डाला गया। सारा हरा भरा देश लूट खसोट कर उजाड़ दिया गया था।
रोहेलखंड की लूट से 40 लाख रुपए नकद कंपनी को मिले और दो लाख नकद वॉरेन हेस्टिंग्स की जेब में गए थे। रामपुर और उसके आसपास का थोड़ा सा इलाका बतौर जागीर नवाब फैजुल्ला खां को वापस दे दिया गया था। रुहेलखंड का बाकी इलाका शुजाउद्दौला को मिल गया था, किंतु वीर रोहेला जाति और उसकी स्वाधीनता का सदा के लिए अंत हो गया था। इससे पहले वॉरेन हेस्टिंग्स केवल फोर्ट विलियम किले और बंगाल के इलाकों का गवर्नर कहलाता था। मद्रास और बम्बई दोनों प्रांतों के अंग्रेजी इलाकों का प्रबंध दो अलग अलग गवर्नरों के सुपुर्द था, जिनकी दो अलग अलग काउंसिल थी। रूहेला युद्ध के अगले साल मद्रास और बम्बई के गवर्नर और उनकी काउंसिलें बंगाल के गवर्नर के अधीन कर दी गई थी और कंपनी के समूचे भारतीय राज का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स नियुक्त हुआ था। साथियों, इस वीडियो से आप समझ गए होंगे कि कंपनी ने वॉरेन हेस्टिंग्स को गवर्नर जनरल का पद क्यों दिया था। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।